अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हम एक्सरसाइज 8.4 का क्वेश्चन नंबर टू करेंगे, ठीक है? फ़र्स्ट हमने कर लिया था। क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है सिंप्लीफाई। इसमें भी हमने मीन्स के इसमें हमारे पास एडिशन सब्ट्रैक्शन भी हो रही है, मल्टीप्लिकेशन भी हो रही है, ठीक है? अब फर्स्ट हम क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का square, three x plus two y, then plus x y, x minus three y, ठीक है? ये हमारे पास एक ब्रैकेट आ गई। अब देखिए हम करेंगे क्या, मैं आपको बताती हूँ एक मिनट। इस चीज़ को हम सेपरेटली सॉल्व करेंगे, ठीक है, और जो नेक्स्ट है उसको हम अलग सॉल्व करेंगे। ये देखें, ठीक है, इसे अलग सॉल्व करेंगे, इसके अलग, इनके बीच में प्लस का साइन, ठीक है। इसको सॉल्व करके सॉल्व कैसे होगा, ये मल्टीप्लाई होगा और ये इनके साथ मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे हम। ये देखें यहाँ हमारे पास क्वेश्चन है, ठीक है। अब मैं इस एक साइड पहले करके आपको बताती हूँ, सेकंड साइड फिर करेंगे, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन ना हो। जैसे हमने मल्टीप्लिकेशन की थी, फर्स्ट एक नंबर को हमने पूरे ब्रैकेट से सॉल्व किया, फिर दूसरे नंबर को हमने पूरी ब्रैकेट से सॉल्व किया, ठीक है। इसी तरह सॉल्व करेंगे। हमने फर्स्ट स्टेप सॉल्यूशन के बाद अगेन क्वेश्चन लिखा, देन हमने क्या किया, मैंने इस साइड से मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट की है, ठीक है। आप इस साइड से भी कर सकते हैं। ये देखें आप, एक्स वाई को एक्स से मल्टीप्लाई किया, फिर एक्स वाई को थ्री से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। एक्स एक्स हमारे पास कितने हो गए, एक्स का स्क्वायर वाई, ठीक है, माइनस का साइन थ्री एक्स वाई हमारे पास टू आ गए, वाई का स्क्वायर हमारे पास आ गया, ठीक है। मीन्स कि ये चीज़ हमारे पास सॉल्व हो गई है, ठीक है। अब लेफ्ट राइट साइड हमने सॉल्व कर लिया, अब लेफ्ट साइड पे आते हैं, ठीक है। अब ये देखें, एक्स का स्क्वायर पूरी ब्रैकेट के साथ हमने मल्टीप्लाई किया, फिर वाई के स्क्वायर को हमने पूरी ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई किया। एक्स का स्क्वायर एक्स टू बाहर है, एक्स वन अंदर है, कितने हो गए, एक्स क्यूब, ठीक है। थ्री एक्स, जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो पावर्स ऐड होती हैं, ठीक है। टू बाहर है, वन अंदर है, तो कितने हो गए हमारे पास, थ्री, थ्री एक्स क्यूब, ठीक है। Then plus x two y से मल्टीप्लाई करेंगे, टू एक्स का स्क्वायर वाई आ गया, ठीक है। ये चीज़ हमने सॉल्व कर ली। अब ये चीज़ सॉल्व करते हैं, वाई का स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री एक्स वाई का स्क्वायर, फिर क्या आ जाएगा, टू वाई क्यूब, क्योंकि वन वाई टू वाई बाहर है, वाई का स्क्वायर, देन वाई की पावर वन है हमारे पास, अंदर है, तो कितने हो गए? थ्री हमारे पास, ठीक है। एडिशन सब्ट्रैक्शन में पावर प्लस नहीं होती, लेकिन मल्टीप्लिकेशन में जब हम नंबर्स को मल्टीप्लाई, कोफिशिएंट को मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं तो पावर हमारे पास प्लस हो जाती हैं, ठीक है। अब हमने क्या किया, ये देखें, ये चीज़ हमारे पास सॉल्व होके ऐसे आ गई ना, ठीक है, यहाँ तक। अब फिर हमने इस ब्रैकेट को सॉल्व किया। अब देखें बाहर नंबर नहीं है हमारे पास, साइन है प्लस का, उसको अंदर वाले साइन से मल्टीप्लाई करके सॉल्व करेंगे। एक्स का स्क्वायर वाई के साथ कौन सा साइन है, प्लस का, ठीक है, प्लस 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 एक्स का square y plus minus minus three x y का स्क्वायर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हमने ब्रैकेट्स को सॉल्व कर लिया, मल्टीप्लाई कर लिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इनको अरेंज करेंगे, ठीक है। हमारे पास नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, ब्रैकेट सॉल्व करने के बाद इनको अरेंज करते हैं, फिर जो प्लस हो रहा होगा उसको प्लस कर देंगे, जो माइनस हो रहा होगा उसको माइनस कर देंगे, ठीक है। अब हमने अरेंज किया थ्री एक्स क्यूब पहले लिखा, फिर टू एक्स का स्क्वायर वाई। अब देखेंगे थ्री एक्स क्यूब पूरी आ, में कहीं और नहीं है ना पूरी लाइन में, ठीक है, इस पूरी लाइन में तो हमने एक ही लिख दिया। अब टू एक्स का स्क्वायर वाई लिखा हमने। अब इस पूरी लाइन में देखें, इस वाली लाइन में हमारे पास कहीं और है एक्स का स्क्वायर वाई। हमारे पास जो वेरिएबल होते हैं और पावर होती हैं वो सेम होना चाहिए, ठीक है। कॉफिशेंट अब देखें फाइव एक्स का क्यूब है, फाइव हमारे पास कॉफिशेंट है, एक्स हमारे पास वेरिएबल है, थ्री हमारे पास पावर है और इसको एक्सपोनेंट भी बोलते हैं, ठीक है। आप देखें टू एक्स का स्क्वायर वाई, अब कहीं और ऐसा है हमारे पास एक्स का स्क्वायर वाई, वेरिएबल और एक्सपोनेंट सेम होने चाहिए, तो हमारे पास यहाँ देखें ये है हमारे पास एक्स का स्क्वायर वाई, तो हमने यहाँ लिख दिया। उसके बाद और नहीं है तो नेक्स्ट वैल्यू देखेंगे, plus three x y square वो लिखा, और यहाँ पे हमारे पास लास्ट में minus three x y square वो लिख दिया। हमारे पास क्या रह गया, प्लस टू वाई का क्यूब। आखिर में क्या किया करें, काउंट कर लिया करें ऊपर वाली को और नीचे वाले में सेम है ताकि कोई मिस ना हो गई हो। अब इनको करते हैं सॉल्व, जो प्लस हो रही होंगी उनको प्लस करेंगे, जो माइनस हो रही होंगी उनको माइनस करेंगे। ये प्लस का साइन है, फर्स्ट वैल्यू के साथ कोई साइन ना हो तो क्या होता है, plus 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 three and two, ठीक है, सॉरी थ्री प्लस नहीं होगा क्योंकि एक्स क्यूब है, सेम पावर्स हो हमारे पास, सेम वेरिएबल्स हो तो प्लस होते हैं, ठीक है। Three x cube as it is नीचे लिख दिया, टू एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स का square y plus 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 three x का square y plus three x y का square minus three x y का square plus minus minus three में से थ्री गए ज़ीरो, ये यहाँ पे रिमूव हो गया। बाकी क्या रह गया, टू वाई का क्यूब वो हमने एज इट इज़ लिख दिया, ठीक है। ये हमारे पास क्वेश्चन सॉल्व हो गया।
अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये है क्वेश्चन, ठीक है। इसके फोर पार्ट्स हैं, टू पार्ट्स मैंने किए हैं, टू रिमेनिंग पार्ट्स आप लोगों ने खुद करने हैं, लेकिन ये थोड़े से लेंथी हैं, थोड़े से इनमें साइंस का आप लोगों को ख्याल रखना है, ठीक है। कौन सी चीज़ पहले सॉल्व हो रही है और कौन सी बाद में, उसको देखना है। आप देखिए हमारे पास इस क्वेश्चन में हमने क्या करना है, दो ब्रैकेट्स बना के सॉल्व करना है। ये एक ब्रैकेट में करके सॉल्व करना है, ये एक में, जैसे पिछला किया था। फिर हमारे पास जो ब्रैकेट सॉल्व करने के बाद आंसर आएगा उसको हम आगे से अरेंज करके प्लस या माइनस कर देंगे, ठीक है। आप देखिए हमारे पास फर्स्ट मैं आपको ये ब्रैकेट बताती हूँ, ये साइड करते हैं, ठीक है। इसको देखते हैं, इसको, ठीक है। एक्स को इस पूरी से मल्टीप्लाई किया, फिर वाई को इस पूरी के साथ मल्टीप्लाई किया, ठीक है। हमने एक्स को मल्टीप्लाई किया, एक्स वन बाय टू अंदर क्या हो गया, three x cube plus two x y है, क्या हो गया हमारे पास, वन एक्स वाई है, टू एक्स का स्क्वायर वाई, ठीक है। Then plus minus minus two x y का स्क्वायर, ये हमारे पास आ गया क्योंकि हमारे पास ये एक ही एक्स है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास एक्स से हमने पूरी ब्रैकेट को मल्टीप्लाई कर लिया, अब करते हैं हम वाई के साथ मल्टीप्लाई, ठीक है। वाई इससे करेंगे थ्री एक्स का स्क्वायर वाई, ठीक है, टू एक्स वाई का क्यूब, क्योंकि हमारे पास वाई यहाँ पे हमारे पास मिस्टेक क्या मुझसे हुई है, ये देखिए। पे हमने एक चीज़ और देखनी है, देखिए हमारे पास माइनस का ऑलरेडी साइन है, ठीक है, माइनस का साइन है वो हमने अब इसको ब्रैकेट माइनस बाई लिखा, एक और ब्रैकेट डाल के हमने सॉल्व करना है, ठीक है। एक्स, अब इस एक्स को पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करेंगे, देन माइनस वाई को पूरी ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। एक्स का क्यूब आ गया, एक्स वन और एक्स टू एक्स का क्यूब, फिर इससे करेंगे एक्स का स्क्वायर वाई प्लस माइनस, फिर इस एक्स को वाई से करेंगे एक्स वाई का स्क्वायर, ये चीज़ सॉल्व हो गई। अब यहाँ पे है माइनस एक्स का square y minus minus plus x y का square and minus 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 plus minus, last में है हमारे पास वाई का स्क्वायर, वो थोड़ा सा ये देखें ये लाइन आ गई इसके नीचे है, ठीक है। मैं आपको हटा के बताती हूँ, ये देखें माइनस वाई को माइनस प्लस माइनस Minus plus minus y one और वाई टू कितने हो गए? वाई क्यूब, ठीक है। अब ये हमने सॉल्व की अंदर जो थी, अब हमने जो बाहर इसके माइनस का साइन है इसको भी सॉल्व करना है। अब साइन है और साइन सब साइन के साथ हमारे पास मल्टीप्लाई हो जाएगा। Minus plus minus x cube minus minus plus minus plus minus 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 plus minus plus minus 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 plus, ठीक है। ये हमने सारी ब्रैकेट सॉल्व कर ली। अब हमने क्या करना है, अब हमने इनको अरेंज करना है, ठीक है। अरेंज कैसे करते हैं, हमारे पास सबसे पहले है, ठीक है। अब हम इसको अरेंज करेंगे, देन इसको प्लस माइनस करेंगे, ठीक है। अब देखें थ्री एक्स का क्यूब, अब हम देखेंगे कोई भी ऐसे इस पूरी वैल्यू में एक्स क्यूब की कोई और हमारे पास वैल्यू है, तो यहाँ देखिए हमारे पास है ये एक्स क्यूब, ठीक है, फर्स्ट, और ये हमने ये यहाँ लिख दी। आप देखेंगे इसके बाद हमारे पास क्या है क्वेश्चन में, प्लस टू एक्स का स्क्वायर वाई, हमने ये यहाँ लिखा। अब देखना है एक्स का स्क्वायर वाई वाली कोई और वैल्यू है, ठीक है, तो हमारे पास ये यहाँ पे है थ्री एक्स स्क्वायर वाई, ये लिख दिया। अब ये देखिए प्लस एक्स का स्क्वायर वाई ये लिख दिया। अब इसी के एक स्टेप छोड़ के नेक्स्ट भी हमारे पास लिखा हुआ है एक्स का स्क्वायर वाई, ठीक है, ये चार भी आ गई थ्री। अब मैं आपको यहीं पे ये सॉल्व करके बताती हूँ, ठीक है, फिर मैं उस साइड पे जाती हूँ। Three plus minus minus three में से वन गए two x cube, plus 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 three और टू फाइव, फिर प्लस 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 फाइव और one six and one seven, seven x का स्क्वायर वाई हमारे पास आ गया, ठीक है। अब ये देखिए हमारे पास ये चीज़ यहाँ तक हमने कर लिया है, ठीक है, इनको प्लस किया जो माइनस टू एक्स का वाई का स्क्वायर है हमारे पास, उसके बाद हमारे पास प्लस टू एक्स वाई का स्क्वायर है, माइनस एक्स वाई का स्क्वायर है, माइनस एक्स वाई का स्क्वायर है, प्लस माइनस कट गए, टू में से टू गए zero, minus minus plus one x y और वन एक्स वाई कितने हो गए, टू एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। हमारे पास साइन बड़ी वैल्यू का आता है और माइनस का देंगे। देन हमारे पास माइनस टू वाई क्यूब है, देखिए लास्ट में, और प्लस वाई क्यूब है, minus plus minus two y cube में से वन वाई क्यूब किया तो क्या रह गया हमारे पास रिमेनिंग वन वाई का क्यूब, वन मेंशन नहीं करते, ठीक है। तो साइन माइनस का आएगा क्योंकि बड़ी वैल्यू के साथ माइनस का साइन है, ठीक है। ये दो पार्ट हो गए, रिमेनिंग जो टू पार्ट्स हैं वो आप लोगों ने खुद करने हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा लेंथी है, इसमें आपको साइन पे फोकस करना है, ठीक है। साइन में मिस्टेक नहीं कीजिएगा और पहले मल्टीप्लिकेशन करनी है, ब्रैकेट को सॉल्व करना है, देन आप लोगों ने इनको प्लस माइनस करना है, ठीक है।
अब आ जाते हैं एक्सरसाइज 8.5 पे, ठीक है। 8.5 हमारे पास simplify the following binomial by using the identity. हमारे पास ये है, अब देखिए सिंपली जब दो ब्रैकेट्स के बीच में या दो, अब फोर प्लस फाइव है तो हमें पता है प्लस करना है, फोर माइनस फाइव है तो हमें पता है माइनस करना है, डिवाइड का साइन होता है, ठीक है। जब हमारे पास दो वैल्यूज़ के बीच में कोई साइन नहीं है ना, ठीक है, डिवाइड के लिए अपॉन में भी लिखा होता है, हमें पता चल जाता है। अब कोई साइन नहीं है तो मीन्स कि हमारे पास क्या हो रही है, मल्टीप्लिकेशन। अब हमने यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन करनी है, ठीक है। ठीक है, ये देखें क्वेश्चन वन लिखा, ठीक है, जैसे मैंने आपको अभी करवाया, फर्स्ट नंबर को पूरी ब्रैकेट से, सेकंड नंबर को पूरी ब्रैकेट से, इजीली, ये इजी है, ठीक है, वो पिछले थोड़े लेंथी हैं, लेकिन ईजी हैं, इनको सिर्फ सम-, समझ के आप लोगों को करना है। एक्स एक्स ज़ार एक्स के, एक्स टू ज़ार टू एक्स, फिर वन एक्स ज़ार एक्स, वन टू ज़ार टू, ठीक है। आगे हमारे पास क्या आया, एक्स का square plus two x plus x plus two. अब देखिए एक्स का स्क्वायर का साथ कोई नहीं है, वो हमने एज इट इज़ नीचे लिख दिया। टू एक्स है और यहाँ पे वन एक्स है, ये क्या हो गए three x plus plus plus. अब टू अकेला है वो एज इट इज़ हमने लिख दिया, ठीक है। ये आ गया हमारे पास सिंपल। अब ये देखिए एट ए को, एट ए को हमने पूरी ब्रैकेट से किया, फिर प्लस सेवन को पूरी ब्रैकेट से किया। एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, ए ए ज़ार ए का स्क्वायर, वन ए और वन ए कितने हो गए टू ए, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर और ए आ गया, यहाँ प्लस है, प्लस माइनस माइनस, ठीक है। अब सेवन, सेवन एट ज़ार फिफ्टी सिक्स, सेवन थ्री ज़ार twenty one, plus minus sign को भी साइन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, plus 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 minus minus, ठीक है। अब सिक्सटी फोर ए का स्क्वायर एज इट इज़ लिखा, ट्वेंटी फोर ए और फिफ्टी सिक्स ए, वेरिएबल सेम है हमारे पास, ठीक है, तो प्लस माइनस करेंगे, minus plus minus plus minus, fifty six में से ट्वेंटी फोर के तो थर्टी टू, साइन बड़ी वैल्यू का आएगा, then minus twenty one, simple, ठीक है। हमारे पास क्या आ गया। अब इसके मैंने आपको दो पार्ट्स करवाए हैं, ठीक है, इसके, अ, अ, टेन पार्ट्स हैं, वो आप लोगों ने खुद करने हैं। एक्सरसाइज 8.4 का थर्ड, थर्ड क्वेश्चन, ठीक है, सेकंड क्वेश्चन के दो पार्ट्स मैंने करवाए हैं, दो रह गए हैं, वो आप लोगों ने खुद करने हैं। और 8.5 का क्वेश्चन 1 जिसके टू पार्ट्स करवाए हैं, रिमेनिंग आप लोगों ने खुद करने हैं। ये ईजी है, पिछला है ये है कि थोड़ा सा लेंथी है और थोड़ा सा साइंस का आ जाता है, वो साइंस को ध्यान में रख के आप लोगों ने उसको कंप्लीट करना है, ठीक है।